नमस्कार साथियों, मेरा नाम कुशल आनंद है। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट सा डिस्कशन करने वाले हैं, बहुत छोटा सात आठ मिनट में आपको हम ये बताएंगे कि भाई income tax inspector कैसे बने। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सबसे चुनिंदा पसंदीदा जो पोस्ट है एसएससी सीजीएल का वो है income tax inspector. रुतबा भी बहुत अच्छा, रेड अजय देवगन वाली मूवी आपने देखी होगी, ठीक है। अजय देवगन ने सिर्फ सिंघम नहीं किया है, रेड मूवी की है, अगर नहीं देखी है तो जाइए, माशाल्लाह बहुत अच्छी एक्टिंग है। तो मैं इसमें आपको हर चीजें बताऊंगा, जैसे क्या होते हैं पावर्स चाहिए ना, क्वालिफिकेशन सिंपल बात, एज ठीक है, एग्जाम स्टेजेस, इन देखिए पावर्स आपको नहीं पता है, फोकस ज्यादा इस वीडियो का इस पे होगा, बट इसके साथ साथ qualification, age limit, exam stages, syllabus, physical test क्या होता है, और सबसे मजेदार चीज ये, सबसे जरूरी की चीज ये कि Salary आपको कितने मिलेगी। तो देखिए सबसे पहली बात, आज के क्लास में हम क्वालिफिकेशन इस सीक्वेंस में डिस्कस करेंगे। Qualification, age, exam stage and physical efficiency, job profile, salary overview and power of income tax inspector, और कैरियर ग्रोथ, किस तरीके से आपका Promotion होगा, ये सारे डिस्कशंस करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहली बात क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो candidate must possess a bachelor degree in any discipline, BA, BSc, engineering, BTech, BE, कुछ भी चलेगा, एनी डिसिप्लिन में आपका होना चाहिए, फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और equivalent as of the date of eligibility. वो जो फॉर्म आएगा उसके हिसाब से आप उस दायरे में होने चाहिए। आसान सी बात, आपका ग्रेजुएशन पूरा हो चुका होना चाहिए। दूसरी बात, बात करें एज लिमिट की, तो age limit, your age must not exceed तीस साल, तीस साल के ऊपर नहीं होना चाहिए। If you are from general category to apply for the post, general category वाले के लिए थर्टी मैक्स है। Exam stage, physical efficiency test, ये आप सबको पता है, नहीं पता है तो इस साल दो स्टेज होने हैं, टीयर वन, टीयर टू, ठीक है। अब इस पे बहुत डीप में नहीं जाएंगे, इस पे आपको बहुत सारे वीडियोस YouTube पे मिल जाएंगे। हम उन बातों को डिस्कस करेंगे जो YouTube पे आपको नहीं मिलते हैं। Physical efficiency test tier one, tier two के बाद आपका पीईटी होता है जो कि ग्रुप सी वालों के लिए होता है, वन माइल जैसे one point six kilometre, सोलह सौ metre. Only passing the test is mandatory, यहां से कोई एक्स्ट्रा मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे, only passing the test is mandatory. दस मिनट समय बहुत ज्यादा है, चलते भी रह जाओगे ना, थोड़ा रिस्क वॉकिंग करे हुए काम हो जाएगा। Note, one mile to be completed within the specified time. There is no passing as such, no extra marks. Candidate qualifying through staff selection, that is SSC, will have to mandatorily pass the test in one mile run to be held at GREF Center, Pune to undergo further medical examination. ठीक है, तो इन बातों पे आप चिंता मत करें, आप आ जाओ काम की बात, Job Profile, पावर कैसा होगा, इस पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए, an income tax officer can Expect their posting either in assessment और नॉन असेसमेंट। ये दो चीजें मजेदार है। अब कुछ लोगों की आँखें खुल गई, ये असेसमेंट नॉन असेसमेंट होता क्या है, रेड कैसे मारेंगे। इनकम टैक्स सुनते के साथ दिमाग में क्या आता है, रेड मारना है, तो किस डिपार्टमेंट में जाना होगा ये समझना होगा। तो assessment sections, you will be responsible for assessing income tax that people, companies और partnership firm are liable to pay. यहां पे बस आप इनकम टैक्स कैलकुलेट कर रहे हो। You will also have to handle refund claims and TDS, that is tax deduction at sources queries. तो ये असेसमेंट सेक्शन में रेड वाला काम फिलहाल नहीं है, ठीक है। सर्वे का भी काम होता है। Non assessment inspector employed in this section can be a part of the rapid response team that conducts raid. अब आ गया अजय देवगन, ठीक है। The ITS, that is income tax inspector, who are given non-assessment duties usually have to perform only clerical duties. ये बात है, रेड मारने जाओगे तो क्लरिकल काम इधर करना होगा। Their job is limited to filing officials paperwork and occasionally accompanying raid teams. मतलब नॉन असेसमेंट, अब देखिए आपकी चॉइस है, अगर आप असेसमेंट आपको अच्छा लगता है आपको वो डिपार्टमेंट चूज करना चाहिए, नॉन असेसमेंट तो आप इसके साथ जाएंगे, ठीक है। ओवरव्यू मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं सैलरी की बात। सैलरी की बात अगर हम करें तो जो पे स्केल है ग्रुप सी एक्स सिटी के लिए वो 44,900 से 1,42,400 तक जाता है। ग्रेड पे 4600 इसका होता है, बेसिक पे चौवालीस नौ सौ, एच आर ए सत्ताईस परसेंट। तो ये सारी चीजें अप्रॉक्स कुल मिलाकर के अगर आप एक्स सिटी में हैं तो आपको 69,000 के आसपास इन हैंड सैलरी मिल जाएगी। वाई की बात, अच्छा वाई की बात नहीं करेंगे। अलाउंस एंड पर्क्स के बारे में मैं आपको बता दूं तो मोटा मोटा एक्स वाई जेड तीन तरह के तरह के शहर होते हैं, तो उससे थोड़ा थोड़ा सैलरी घटता चला जाता है और कुछ नहीं। DA dearness allowance, transport allowance that is TA, house rent allowance, 30 litre का पेट्रोल का पैसा, मोबाइल बिल लिमिटेड है, अनलिमिटेड नहीं है विधायक की तरह, एलटीसी, ठीक है, और एचटीसी, ये सारी सुविधाएं आपको मिल जाती हैं। अब आता है ओवरव्यू एंड पावर्स। काम की बात करें तो देखिए पावर्स की बात करें तो ये रहा आता माझी सटक लिया जय देवगन, रेड की मूवी का एक मैंने यहां पे आपके लिए डाला है। देखिए होता क्या है, income tax inspector, CGL income tax inspector is one of the most popular, most popular and prestigious job offered through SSC CGL exam. Department जो आता है वो आता है CBDT, that is Central Board of Direct Taxes, और ग्रुप सी है, लेकिन इसमें नॉन गेस्टेड ग्रुप सी, ठीक है।
नेक्स्ट पावर है work in one of the most powerful department of India. सभी लिटरली डरते हैं क्योंकि हमें नॉलेज नहीं है टैक्स के बारे में अच्छे से। That is income tax department, ministry of finance के अंदर आता है। डायरेक्ट कनेक्शन विद कमिश्नर्स, आपका डायरेक्ट कनेक्शन हो सकता है अगर आप उसको डायरेक्टली रिपोर्ट कर रहे हैं अपने सीनियर को of income tax, as you are going to report to him और हर डायरेक्टली। ठीक है, तो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, so they really have a good connection and the best part is they really feel confident कहीं भी किसी से बात करने में, भले ही उनका वो ड्यूटी का काम हो ना हो, वो बहुत कॉन्फिडेंट रहते हैं। ये तो अंदर से वो तजुर्बा आपको आना शुरू हो जाएगा। Having powerful connection with people of higher authorities, great status in the society. Society में वो देखो इनकम टैक्स वाला जा रहा है, सुंदर कन्याएं भी ऐसा बोलना शुरू कर देती हैं, और जो लड़कियां बन जाती हैं, टॉल डार्क हैंडसम हंक भी जो होते हैं ना, वो भी शुरू कर देते हैं। ठीक है, अब great salary, allowance and other benefits, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, सैलरी भी ठीक है, ग्रेट कैरियर प्रॉस्पेक्ट, मतलब इन मामलों में कहीं कोई कमी ही नहीं है, कोई कमी आपको एक पल के लिए भी नहीं मिलेगा। आगे बात करें कि आपकी रिक्रूटमेंट जो होगी as a income tax inspector होगी। नेक्स्ट आप आईटीओ बनते हैं, that is income tax officer. ठीक है, ये ग्रेड बी गैस्टेड पोस्ट हो जाता है। सात से आठ साल, कभी पांच साल केस चलता रहता है, तो इसके लिए बहुत निर्धारित आप एक एग्जैक्ट समय नहीं दिमाग में रख सकते। फिर tax commissioner of income tax जिसको एसीआईटी कहते हैं, deputy commissioner of income tax जिसको डीसीआईटी कहते हैं, joint commissioner of income tax. आप यहां तक जाते जाते ऑलमोस्ट खत्म ही हो जाते हैं, आपकी आपकी रिटायरमेंट हो जाती है। फिर वैसे वैसे जो हायरार्की है वो joint commissioner of income tax, additional commissioner of income tax और अंत में जाकर के कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स। मतलब जो यूपीएससी से आईआरएस वाले आते हैं वो यहां पे आते हैं, यूपीएससी से यहां पे आते हैं और एसएससी वाले यहां से शुरुआत करते हैं। ओके, तो बस यही एक छोटी सी वीडियो थी। मैं आशा करता हूं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपका खून खौला होगा, रोंगटे खड़े हुए होंगे। और मेनली कौन से फोटो को देख करके आपने ये मूवी देखी है, नहीं देखी है तो मेरे हिसाब से आपको देखना चाहिए और यह भी समझना चाहिए कि किस तरह से एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपने काम के लिए इतना ज्यादा ऑनेस्ट है, इतना ज्यादा ऑनेस्ट है और इसका क्या पोजीशन है, क्या पावर है, ये सारी चीज आप। और लिटरली पोस्ट भी ऐसा है कि आपको बहुत मजा आने। And again it's all about choices. अगर आप इनकम टैक्स में नहीं जाना चाहते हैं तो कोई जबरदस्ती नहीं है, काम वही करो जो आपको अच्छा लगे, क्योंकि काम आपको करना है, मुझे, आपके माता पिता, आपकी वाइफ, आपकी गर्लफ्रेंड, आपके बॉयफ्रेंड को नहीं। तो काम आपको चूज करना है कि आप अपनी जिंदगी को कैसा स्पेंड करना चाहते हैं। ठीक है, so all the very best मेरे सारे प्यारे बच्चों को। अपना ध्यान रखें, घर वालों का ध्यान रखें। Stay blessed, over and out.